हेलो फ्रेंड्स, मैं R B Yadav स्वागत करते हैं आप सभी का इस नए वीडियो में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हम लोग जो है ग्यारह नंबर चैप्टर में हैं और इस कड़ी में आज हम लोग जो है तीसरे वीडियो का जो है डिस्कशन करने वाले हैं। और दोस्तों, आज हम लोग टाइप थ्री यानी कि वृत्त के ऊपर स्पर्श रेखा का जो है रचना करना सीखेंगे और इस तरह से मेरा जो है तीनों टाइप का क्वेश्चन आज क्लियर हो जाएगा। और आपको दोस्तों बता दें कि इस चैप्टर के बारे में कि इस चैप्टर से जो है आपके एग्जाम में कोई भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है, तो मुझे इस चैप्टर से संबंधित कोई भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पढ़ने की ज़रूरत भी नहीं है। और आज जो है इसका तीसरा वीडियो और इस चैप्टर का आज लास्ट वीडियो है। अगर इस तीनों टाइप के क्वेश्चन को आप अच्छा से रिवीजन कर लेते हैं तो आप पूरे सौ परसेंट सिक्योर हो जाते हैं कि आपको जो है इस टाइप के ही क्वेश्चन क्या होंगे एग्जाम के अंदर देखने को मिल सकता है। डाटा चेंज हो सकता है, जहाँ पे पाँच सी एम हुआ आठ सी एम हो गया तो क्या दिक्कत है, लेकिन आपका सी जो, जो टाइप होगा क्वेश्चन का टाइप, क्वेश्चन का टाइप यही देखने को मिलेगा। तो चलिए दोस्तों, आज देखते हैं कि आज का जो मेरा vvi क्वेश्चन है वो क्या है। क्वेश्चन इस प्रकार है कि छः सी एम त्रिज्या का एक वृत्त खींचिए। सबसे पहला काम क्या कहा जा रहा है मुझे दोस्तों, सबसे पहला कहा जा रहा है कि छः सी एम त्रिज्या का एक वृत्त खींचिए। उसके बाद केंद्र से दस सी एम दूरी, दस सी एम दूर स्थित एक बिंदु से वृत्त पर स्पर्श रेखा युग्म, युग्म मीन्स होता है दोस्तों जोड़ा, जोड़ा यानी कि दो स्पर्श रेखा दोस्तों आपको क्या करना है, खींचना है। दो वृत्त पर स्पर्श रेखा युग्म की रचना कीजिए और उसकी लंबाई मापिए। तो हम दोस्तों क्या करेंगे, इसमें स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ने का काम करेंगे। इससे क्या होगा, स्टेप बाय स्टेप अगर आप आगे बढ़ते हैं तो आपको क्या होगा, क्वेश्चन समझ में भी आएगा और हल्का भी लगेगा। तो देखिए सबसे पहला स्टेप मुझे कहा गया कि क्या करो, छः सी एम त्रिज्या का एक वृत्त खींचिए। तो छः सी एम त्रिज्या दोस्तों देखिए यहाँ पर तो मेरे पास उतना बड़ा जो है क्या प्रकार नहीं है कि हम क्या करें, उतना बड़ा प्रकार से क्या करें आपको वृत्त खींचे, लेकिन आपको बता देते हैं कि आप लोग क्या करना जो है प्रकार के मदद से पहले छः सी एम का एक चाप काट लेना। क्या करेंगे दोस्तों, छः सी एम का एक क्या करना, चाप काटना और सुई को किसी एक बिंदु पे फिक्स कर देना और पेंसिल को चारों तरफ घुमाते हुए, पेंसिल को चारों तरफ घुमाते हुए क्या करना, एक वृत्त खींचना। और प्रकार के मदद से ही हमेशा वृत्त खींचना, नहीं तो आपका फिगर क्या हो सकता है, बहुत ही टेढ़ा हो सकता है। इसीलिए पूरा जो एग्जाम में पूरा सावधानी रखना कि सब कुछ आप लेकर के औजार बॉक्स पूरा क्या करके हो लेकर के एग्जाम में जाना, इससे फ़ायदा होगा कि आपको फिगर जो आपका देखने में बहुत ही अच्छा होगा। तो सबसे पहले जो वृत्त बनाएंगे दोस्तों, तो हम चर्चा कर लें कि वृत्त कैसे बनाएंगे प्रकार के मदद से। सबसे पहले छः सी एम का क्या करेंगे, चाप काटेंगे। छः सी एम का चाप काटने के बाद क्या करेंगे, सुई को फिक्स करेंगे और पेंसिल को चारों तरफ घुमाते हुए हम एक क्या करेंगे दोस्तों, वृत्त बनाएंगे। जैसे मान लेते दोस्तों मेरे पास उतना बड़ा नहीं है, आपको फिगर बड़ा भी लेकर चलना है।
तो हम क्या करते हैं, मान लेते हैं कि अपना जो है इस टाइप का कुछ क्या बनेगा दोस्तों, आपका वृत्त बना। आप जो है और इसका कुछ ना कुछ क्या होगा दोस्तों, केंद्र होगा। मान लेते हैं ये आपका ओ क्या है दोस्तों, आपका केंद्र है। सबसे पहला काम हमने क्या किया दोस्तों, एक छः सी एम त्रिज्या, देखिए आप ऐसे क्या करेंगे, चाप चाप जो है इसे प्रकार में क्या करेंगे, फिट करेंगे और इस तरह से घुमाते हुए क्या करेंगे दोस्तों, आप जो है वृत्त का रचना इस तरह से घुमाते हुए वृत्त का रचना करेंगे। छः सी एम त्रिज्या लेकर के, छः सी एम का चाप लेकर के। अब दूसरा बात, अब जो है वृत्त बन गया। वृत्त बनने के बाद कहता है कि केंद्र से 10 सी एम दूरी पर, ये आपका केंद्र है दोस्तों, और इससे कितना दूर दोस्तों, 10 सी एम दूर, इससे कितना दूर, और आप क्या करना है स्केल की मदद से, स्केल के मदद से यहाँ से क्या करना 10 सी एम नाप करके 10 सी एम दूरी पे क्या करना दोस्तों, यहाँ से बाहर दूर 10 सी एम दूरी पे क्या करना, एक जो है कोई बिंदु ले लेना। मान लेते हैं ये बिंदु हम मान लेते हैं ए है, मान लेते हैं ये बिंदु क्या दोस्तों, हम मान लिए कि ये जो है आपका बिंदु ए है। ये आपका कौन सा बिंदु दोस्तों, मान लेते हैं कि ये जो है ये आपका बिंदु ए है। ए बिंदु है जो क्या है केंद्र से 10 सीएम के दूरी पे है। हम तो बिना नापे हुए ले लिए, लेकिन आप लोग क्या करेंगे स्केल की मदद से नाप करके केंद्र से दूर 10 सीएम के दूरी पर एक बिंदु ए ले लेंगे। अब कुछ नहीं करना है, ए को क्या करना ओ से मिलाएंगे। ए को ओ से क्या करेंगे दोस्तों, मिलाएंगे। ए को ओ से मिलाने के बाद आप देख रहे हैं कि एक रेखाखंड ए ओ मुझे क्या हो रहा मिल रहा है। अब दो काम हमने कर लिया, पहला काम वृत्त बनाने का, दूसरा काम जो है केंद्र से 10 सीएम दूरी पे एक बिंदु लेकर के दोनों को मिलाने का एक रेखाखंड मिल गया। अब मुझे क्या करना है, रेखाखंड ओ ए को समद्विभाजित करेंगे। क्या करेंगे दोस्तों, समद्विभाजित, यानी कि बराबर दो भागों में क्या करना मुझे बांटना है। सर अब किसी भी रेखा को बराबर दो भागों में कैसे बांटेंगे? अब एक तो सिस्टम है आपके पास, एक सिस्टम तो आपके पास ये है कि ये 10 सीएम का क्या है दोस्तों, ये 10 सीएम का आपका जो है रेखा है, तो 10 सीएम का रेखा समद्विभाजन, समद्विभाजन का मतलब ही होता है आपको क्या करना, समान समान दो भागों में क्या करना, इसको बांटना है। इस ए ओ रेखा को समान समान यानी कि 5 सीएम इधर 5 सीएम उधर, तो आप स्केल के मदद से भी नाप करके 5 सीएम 5 सीएम कर सकते हो, लेकिन क्या करना स्केल की मदद से नहीं करना। क्या करेंगे, स्केल के मदद से इसको 5 सीएम 5 सीएम में नहीं काटेंगे तो क्या होगा, बेहतर होगा। अब जैसे मान लीजिए ये रेखा, इसको कैसे करेंगे, एक चाप ले लेना, किसी भी लंबाई, किसी भी जो है 5 सीएम 7 सीएम का एक चाप ले लेना, किसके मदद से, ये प्रकार की मदद से, और ऊपर क्या करना, इसे एक चाप काटना, और फिर इस बिंदु से उसी चाप का क्या करना, उसी लंबाई का एक चाप इधर काटना, फिर नीचे इधर काटना एक चाप, और इधर से भी क्या करना, इसे इस टाइप का क्या करना, चाप काटना। इसके बाद इस बिंदु को और इस बिंदु को क्या करेंगे, मिला देंगे। तो देख रहे हैं दोनों ये जो रेखा है मेरा क्या होगा, दो भाग में कट रहा है। तो बस सेम काम यहाँ भी करना है। एक क्या करना, चाप काट लेना तुम लोग जो है प्रकार की मदद से, और इस टाइप का क्या होगा, इधर से इधर से जो आप काटेंगे इधर से तो कुछ इस टाइप से कटेगा। मान लेते हैं यहाँ पे कटा और इधर से काटेंगे तो क्या होगा, इधर से मान लीजिए कि आपका यहाँ कटा और इधर से क्या होगा, ये यहाँ कटा। फिर नीचे भी सेम टू सेम क्या करेंगे आप, आप जो है इधर काटेंगे और यहाँ से क्या करेंगे, इधर काटेंगे। अब इस बिंदु को और इस बिंदु को क्या करना, स्केल के मदद से मिला देंगे। स्केल के मदद से क्या करेंगे दोस्तों, इस दोनों बिंदु को हम मिलाएंगे। इस दोनों बिंदु को क्या कर दिए, मिला दिए। मिलाने के बाद आप देख रहे हैं कि ओ से लेकर के ए जो रेखाखंड था इस बिंदु पे क्या है, विभाजित हो रहा है, दो भागों में क्या हो रहा है, कट रहा है। ये जो समद्विभाजक खींचे, रेखा का समद्विभाजन, समद्विभाजन किए, समद्विभाजन करने के बाद अब ये जो रेखा था ए ओ दो भागों में बढ़ चुका है। मान लेते हैं ये आपका क्या है, कुछ भी मान लीजिए, एम मान लेते हैं हम, हम मान लेते हैं कि ये एम बिंदु है। एम बिंदु क्या कर रहा है, रेखाखंड ए ओ को बराबर बराबर दो भागों में क्या कर रहा है दोस्तों, बांट रहा। अब, अब चौथा काम, चौथा काम क्या होगा, हम लोग क्या करेंगे, चौथा काम एम को केंद्र मानकर, किसको केंद्र मानकर दोस्तों, एम को केंद्र मानकर आर ओ एम त्रिज्या का, किसका दोस्तों, एम से लेकर के ओ के दूरी का क्या करना, एक चाप काट लेना। परकाल के मदद से सब कुछ करेंगे, बिना परकाल का जो है कुछ नहीं करेंगे। परकाल के मदद से क्या करना, परकाल इस तरह से लेना, सुई रखना एम पर और ओ पे क्या रखना अपना पेंसिल। तो इतना आपका क्या हो जाएगा, ये एम से लेकर के ओ के बीच के दूरी का आपको क्या बन गया, एक चाप कट गया। अब एम को केंद्र मानते हुए, एम को केंद्र मानते हुए क्या करना, इसको घुमा, पेंसिल को घुमाते हुए फिर एक नया वृत्त का निर्माण करेंगे हम लोग। एम को केंद्र मानते हुए, एम को केंद्र मानते हुए इसको ऐसे घुमा करके फिर क्या करेंगे, एक नया वृत्त करेंगे। तो आप लोग प्रकार से करेंगे, हम ऐसे घुमा देते हैं तो मुझे एक जो नया वृत्त मिलेगा वो कुछ इस टाइप सा मिलेगा। क्या मिलेगा दोस्तों, मुझे एक जो नया वृत्त मिलेगा वो एक नया इस टाइप सा वृत्त मिलेगा। अब दोनों वृत्त को आपको गौर से देखना है, दोनों वृत्त को गौर से देखना, क्या गौर से देखना, जो पुराना वृत्त है, पहले वाला जो वृत्त है उस वृत्त को ये नया वाला वृत्त क्या कर रहा है, दो बिंदु पे प्रतिच्छेद कर रहा है। देख रहे हैं दोस्तों, इस दो बिंदु पे क्या किया जा रहा है, पुराने वाले वृत्त को नया वाला वृत्त कितने बिंदु पे प्रतिच्छेद कर रहा है, दो बिंदु पे। अब उस दोनों बिंदु का आप कुछ ना कुछ क्या करो, नाम दे दो। तो मान लेते हैं ये आपका पी बिंदु है, कुछ भी नाम दे सकते हैं आप, नाम फ्री है, कुछ भी दे सकते हैं। ये पी बिंदु है और इसका नाम हम दे देते हैं क्यू, यानी कि बिंदु पी पर और बिंदु क्यू पर ये नया वाला वृत्त क्या किया, पुराने वाले वृत्त को प्रतिच्छेद किया। अब अगला काम मेरा क्या होगा दोस्तों, अगला काम मेरा होगा कुछ नहीं करना आपको, बिंदु ए को और पी को स्केल रखते हुए आप क्या करेंगे, सीधा सा मिलाएंगे। स्केल के मदद से क्या करेंगे, बी बिंदु पी को और ए को मिला दिए। इस तरह से मुझे एक रेखा मिला ए पी, और फिर बिंदु ए को और क्यू को क्या करेंगे दोस्तों, मिलाएंगे। ए को और क्यू को मिलाएंगे। इस तरह से जो है आपको दो रेखा दिख रहा होगा, ए से लेकर के क्यू और ए से लेकर के पी। आपको जो है लाल रंग से दे दिए हैं ताकि दिखाई दे पूरा अच्छा से। यही दो रेखा मेरा क्या दोस्तों, इस इस वृत्त के ऊपर स्पर्श रेखा है जिसका मुझे क्या था जो है रचना करना था। तो ए से लेकर के पी और ए से लेकर के क्यू आपका दो स्पर्श रेखा हो गया केंद्र ओ वाले वृत्त के ऊपर। चलिए दोस्तों, अब जो है इतना करके आपको एग्जाम में छोड़ना नहीं है, क्योंकि इतना अगर आप करके छोड़ते तो आप ये क्वेश्चन आता पाँच नंबर का, अगर इतना करके आप छोड़ देते तो बस आपको नंबर मिलेगा केवल तीन। तो सर उस दो नंबर के लिए क्या करना, रचना का चरण, जितने स्टेप में जितने स्टेप में आपने इस फिगर को बनाया उस सभी स्टेप को क्या करना आपको यहाँ पे लिख देना। तो यहाँ पर हम पहले से लिख करके रखें ताकि आपका टाइम ज़्यादा वेस्ट ना हो। और देख रहे हैं कि यहाँ पर लिख के रखें कि रचना के चरण। सबसे पहले हम लोगों ने क्या किया, छः सी एम त्रिज्या का एक वृत्त खींचा जिसका केंद्र ओ है। सभी लोग आप जानते हैं कि छः सी एम त्रिज्या लेकर के हम लोग ने क्या किए थे, एक वृत्त खींचे। दूसरा क्या किए थे हम लोग, केंद्र ओ से 10 सी एम दूरी पर एक बिंदु ए लिया था। देख रहे हैं दोस्तों हम लोग ये केंद्र ओ से लेकर के 10 सी एम की दूरी पर एक बिंदु लिए थे ओ। अब तीसरा काम क्या किया था, ओ ए को मिलाया। सही बात है, ओ ए को हम लोग क्या किए थे, मिलाए थे और समद्विभाजित किया। समद्विभाजित क्या देख रहे हैं दोस्तों, ये जो दो बराबर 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 भागों में क्या किए थे, बांटे थे। उसके बाद समद्विभाजित किया, माना कि ओ ए का मध्य बिंदु एम है और मध्य बिंदु जो मुझे मिला था उसका नाम क्या दे देते दोस्तों हम लोग, एम दिए थे। दिख रहा है आपको एम है। एम को केंद्र मानकर ओ एम त्रिज्या लेकर एक वृत्त खींचा जो पुराने वृत्त को पी और क्यू पर प्रतिच्छेद करता है। सही बात है, हम लोग एम को केंद्र माने थे और एम से ओ तक का त्रिज्या लेकर के क्या किए थे, एक नया वृत्त का रचना किए जो क्या किया, पुराने वृत्त को क्यू और पी पर प्रतिच्छेद किया था। अब क्या है, अगला काम क्या है, ए को पी और क्यू से मिलाया। सही बात है, ए सो ए को क्या किए थे, पी से और क्यू को, ए को क्यू से क्या किए थे दोस्तों हम लोग मिलाए थे। मिलाने के बाद मुझे ए पी और A R, sorry A R नहीं होगा क्योंकि पी क्यू लिया तो यहाँ पर ए पी होगा और ए क्या होगा, ए क्यू, दो स्पर्श रेखाएं आपको मुझे क्या हुआ परिणाम के रूप में, रिजल्ट के रूप में क्या हुआ, ए पी और ए क्यू दो स्पर्श रेखाएं हैं, यानी कि ये दो स्पर्श रेखा क्या हुआ दोस्तों मुझे प्राप्त हुआ। चलिए दोस्तों, जिन लोगों को स्क्रीनशॉट लेना हो आप ले सकते हैं स्क्रीनशॉट। चलिए चलिए दोस्तों, आशा करते हैं कि आपको वीडियो समझ में आया होगा और अगर वीडियो समझ में आया हो तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। और अभी तक आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब के लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आपको सभी जो है नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलते रहे। चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर अगले चैप्टर में, तब तक के लिए आप तैयारी करते रहिए। धन्यवाद।